हेलो गाइस, तो कैसे हैं आप लोग? फ्रॉगी वर्सेस नूब एक और फेस टू फेस चैलेंज के साथ आ गए हम लोग खतरनाक गाड़ियों के साथ। तो दोनों के पास स्पोर्ट्स गाड़ियां हैं, पूरी ट्रैक पे मस्त से मस्त से बूस्टर्स लगे हुए हैं और काफ़ी ज़्यादा स्पीड से मैंने अपनी गाड़ी को भगाया है और मस्त गाड़ी लेकर आई हूँ। बट ये गाड़ी का जो कलर है ना वो ट्रैक से काफ़ी मैच हो रहा है, काफ़ी ज़्यादा अजीब लग रहा है। अगरचे मैं गाड़ी का कलर मस्त सा कोई और ले लेती ना तो अच्छा रहता, लेकिन ठीक है अब आ गया सो आ गया। साइड में छोटे छोटे डंडे लगे हुए हैं, पिंस तो नहीं लग रहे हैं इतने खास क्योंकि कनेक्टेड नहीं है और अलग अलग है, तो गिरने का पूरा खतरनाक चांस है। और यहाँ पर मैं अपनी फर्स्ट पोजीशन बरकरार रखे हुए आगे बढ़ रही हूँ और यहाँ पर मेरी गाड़ी चेंज हो चुकी है। नूब अभी तक नहीं आई है मुझे टक्कर मारने के लिए क्योंकि खतरनाक सिचुएशन है, वो बिल्कुल मेरे पीछे पीछे है। अगर मैंने कोई भी मौका दिया वो आगे जा सकती है, उसके बाद जीतना काफ़ी मुश्किल हो जाएगा और नूब ही जीत सकती है, लेकिन कभी कभार वो जीत भी जाती है। और इस तरह की जो ट्रैक्स होती है ना थोड़ी आसान उसको लगती है, कोई कोई ट्रैक्स तो वो जीत जाती है, लेकिन साइड्स में फ़ैन नहीं है तो इसमें थोड़ा सा वो डरेगी क्योंकि मैं उसके अंदर उसको प्रेशर में ले आती हूँ। जब कोई ख़तरनाक गाड़ी आती है तो मैं उसको ऑटोमेटिकली प्रेशर में ले आती हूँ और ऑटोमेटिकली वो डर जाती है। फाइनली दोनों के पास अजीब सी गाड़ियाँ आई हैं और एक दूसरे के पीछे पीछे मुझे उसने सेकंड पोजीशन पे फेंक दिया है और खुद आगे निकल गई है। बस ये जो रीस्पॉन वाला चक्कर है ना, बस ये एक खतरनाक चक्कर है। जिसने पहले रीस्पॉन किया ना बस वो ही इस जीत का विनर हो सकता है, क्योंकि यहाँ पर इतना सा फ़र्क होता है और बहुत खतरनाक सिचुएशन होती है। आपको हार का टैग मिल जाता है बस चंद सेकंड्स के चक्कर में। वो आगे है और जस्ट इतना सा आगे है कि मैं आपको एक्सप्लेन नहीं कर सकती। जैसे ही डिलीवर करती है वैसे रिस्पॉन मार देती है और अभी तक मैं आगे थी बट रिस्पॉन के चक्कर में थोड़ी सी लेट हो गई। मैं गाड़ी को टर्न करती हूँ लेकिन फिर मैंने टर्न कर रही थी, काफ़ी दिक्कत हुई, फिर मैंने रिस्पॉन मारा, इसके चक्कर में मैं थोड़ी सी लेट हो गई और यहाँ पर मामला ख़राब हो चुका था। फिलहाल दोनों के पास सेम टू सेम गाड़ियाँ हैं, बिल्कुल भी फ़र्क नहीं है। कौन जीतेगा किसी को भी नहीं मालूम है। पहले मैं फर्स्ट थी फिर नोप सेकंड थी, अब नोप फर्स्ट और मैं सेकंड हूँ। काफ़ी ज़्यादा रोना आ रहा है, मुझे लगता है कि नुबड़ी ना आज मुझे आगे नहीं जाने देगी और मैं हार नहीं मानूंगी, एंड तक लड़ूंगी, एंड तक, आखिरी सांस तक पूरी ताकत लगा दूंगी, पूरी जान लगा दूंगी और कोशिश करते करते जीत ही जाते हैं। नूब लोगों की बस एक कमज़ोरी पकड़ लो ना और फिर उसको तो अभी हरा देते हैं। नुबड़ी रुक जा, जीतने नहीं दूंगी मैं तुझे, अगर जीत गई तो फिर क्या होगा, ऐसा ना करने दूंगी मैं।
इस जीत पे सिर्फ मेरा नाम है। फाइनली दोनों ने सेम टू सेम गाड़ियाँ डिलीवर की और बहुत जल्दी मैंने इसको रिस्पॉन्ड करने की कोशिश की है, बट उससे अभी भी मैं थोड़ा सा गैप पर हूँ। पहला बूस्टर उसे मिलता है, उसकी गाड़ी काफ़ी आगे धकेल दी जाती है और जिसकी वजह से वो काफ़ी दूर चली जाती है। मुझे भी पहला मिलता है लेकिन गैप्स आ जाता है हमारे बीच में, और अभी इतना कम गैप था और अभी आप देख सकते हो कितना गैप है। तो ये बूस्टर का कमाल है, पहला बूस्टर उसको फटाफट से मिलता है और बूस्टर की वजह से गाड़ी काफ़ी आगे पुश कर दी जाती है। फिर मुझे मिलता है तो जब तक उसकी गाड़ी बहुत दूर भाग चुकी होती है। फिर से साथ साथ रिस्पॉन्ड किया, लेकिन उसकी लक बहुत अच्छी है कि उसकी गाड़ी आगे ही डिलीवर हो रही है। <laughs> अब ये मुन्नी गाड़ी है, <laughs> बिल्कुल मेरी तरह फीलिंग्स आ रही है कि जैसे अभी मैं रोने वाला फीलिंग फील कर रही हूँ ना, वैसे ही इस गाड़ी की फीलिंग्स है कि मुझे भी इस ट्रैक पे क्यों भेज दिया है, मैं तो फाइट भी नहीं कर सकती हूँ, मैं तो बहुत छोटी हूँ। अब मैं इतनी छोटी के साथ क्या फाइट करूँगी, क्या लड़ूंगी। हाँ अगर बड़ी गाड़ी हो और फिर मुन्नी गाड़ी हो तो क्या बात है, और तो नुब को धो देती मैं पकड़ के। लेकिन नुब कोई भी मौका अभी मुझे दे ही नहीं रही है और नुब को मारने का मौका नहीं मिल रहा है। लेकिन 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 मेरे पास बग्गी है और बग्गी के साथ अगर नुब की कोई गाड़ी टकरा जाती है तो शायद कोई काम बने और एक मौका मिल जाए मुझे, बस एक मौका मिल जाए ना, एक, तो मैं बता दूंगी नुब तुझे, बता दूंगी मैं तुझे, बता दूंगी कि मैं कितनी खतरनाक प्लेयर हूँ। फिर वो आगे निकल गई रिस्पॉन मारने के चक्कर मैंने आधी गाड़ी टर्न कर ली थी बस, फिर मैंने देखा लंबी गाड़ी है तो बस ये नहीं हो पाएगी, फिर मैंने रिस्पॉन मारा। ये इस वजह से मैं हमेशा लेट हो जाती हूँ रिस्पॉन के मामले में। उसकी कंट्रोलर में ऐसा कौन सा बटन है जो फटक से उसका रिस्पॉन मार देता है। एक आध सेकंड तो लगता ही है, इतना तो टाइम लगता ही है, लेकिन वो उतने में आगे चली जाती है। रुक जा नुब। नुब लोगों को ना बहुत ज़्यादा आगे भागने की जल्दी होती है, जबकि उनको पता है कि वो लुढ़क जाएंगे, कहीं गिर जाएंगे, लेकिन नहीं, आगे जाना है। और फाइनली दोनों के पास सेम टू सेम गाड़ियां हैं, बस थोड़ा सा फ़र्क है। और मैं कोशिश यही कर रही हूँ अगर जो हम एक आध गाड़ी आगे पीछे हो जाएं मज़ा आ जाएगा, मज़ा आ जाएगा, क्योंकि सेकंड पोजीशन बैड होती है, दो ही तो बंदे खेल रहे हैं, एक बंदा जीतता है और एक बंदा हारता है। अगर तीन चार प्लेयर होते फिर तो सेकंड पोजीशन एक वैल्यू रखती है, बट अभी तो सैड वाला सीन चल रहा है। फाइनली फिर से अभी तो वैसे इतना कम समय है, उसको वो आगे ही नहीं जाने दे रही, वो फिर से इतनी आगे, अब तो इतना सारा फर्क आ गया है। मुझे ऐसा लग रहा है कि इस वक्त मैं इस रेस को हारने वाली हूँ, लेकिन मैं उसे हारने नहीं दूंगी। इतना टाइम गुजर गया है, कब से कोशिश कर रही हूँ कर रही हूँ कि मैं आगे जाऊँ। क्या आप लोगों को लगता है मैं आगे जा सकती हूँ? तो कमेंट बॉक्स में जल्दी से बताओ कमेंट करके।
कि मैं आगे जा सकती हूँ कि नहीं, क्योंकि अभी बिल्कुल भी मुझे चांस नहीं लग रहा है। सिचुएशन उसने ऐसी क्रिएट की हुई है, ऐसी क्रिएट की हुई है कि वो मुझसे आगे है और मैं जब रिस्पॉन्ड मारती हूँ वो मुझसे ऑलरेडी आगे जा चुकी होती है और फर्स्ट बूस्टर तो वो क्लियर कर चुकी होती है और उसको वैसे ही आगे इतना पहुंचा दिया जाता है फर्स्ट बूस्टर से। तो काफ़ी गेम है और आई थिंक नूब को अगर जीत मिल गई तो वो मुझे काफ़ी चढ़ाने वाली है, तो मुझे बहुत ही शातिर दिमाग के साथ काम करना होगा और मैं काफ़ी अच्छा चला लेती हूँ। तो जल्दी से इसको डिलीवर करके आते हैं। कोई कोई मंसूबा बनाना है उसको। ओए, नहीं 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 नूब, मैं तुझे मार दूंगी, मैं मार दूंगी अगर मेरे पास कोई ट्रक आई ना और मेरे पास कोई गाड़ी आई, बेटा तू बचेगी नहीं। बस ऐसा समझ लियो कि मैं तेरा हाल वो करूंगी ना कि बस तुझे सब याद आ जाएगा, पुरानी बातें भी याद आ जाएगी बेटा। अब इंतज़ार कर तू, मैं तेरा क्या हाल करती हूँ। वो तो बहुत आगे जा चुकी है, अब मैं क्या करूँ। और पूरी ट्रैक के ऊपर बूस्टर्स लगे हुए हैं और आई थिंक कि अगर मैं कहीं भी गाड़ी को रोकती हूँ तो गाड़ी को बिल्कुल सही जगह पे रोकना होगा, वरना बूस्टर के थ्रू हम आगे निकल जाएंगे और गाड़ी फिसल जाएगी। साइडों पे कोई ख़ास फेंस नहीं लगे हुए हैं जहाँ से हमारी बचत हो सके, बचत तो कोई नहीं होने वाली है। तो मैं चेक कर रही थी बूस्टर्स कहाँ पर है, बूस्टर्स जहाँ पर ये, ओ क्या बात है गाइस, मैंने तो पूरा का पूरा हवा वाला जो एरोप्लेन है, एयर वाला, उसको पूरा क्रॉस कर दिया है। बाय गॉड, इतनी खतरनाक जंप, वो भी ट्रक के साथ। वाओ। तो उससे पहले मैंने गाड़ी डिलीवर की है, इस वजह से मैं फर्स्ट पोजीशन पे आ गई हूँ। और अब वो पूरी कोशिश करेगी मुझसे आगे जाने की, लेकिन नहीं जाने दूंगी मैं नूब, मैं तुझे नहीं जाने दूंगी। देख लियो, अगर मैं आगे जाने दिया ना तो फिर मैं भी ना फ्रॉगी नहीं कुछ और बन जाऊंगी बेटा। अब बस बहुत हो गया, इतना काफ़ी था, इतना काफ़ी था बेटा। अब आगे आके दिखा तेरा क्या हाल करती हूँ मैं। थोड़ा सा भी आगे नहीं जा सकती और इतनी अच्छी प्लेयर नहीं कि इतनी हैवी ड्राइवर के तू आगे निकल जाए बेटा। मैं आगे हूँ तो आगे गिरा कर आगे जा सकती है, वैसे मुझसे आगे स्पीड में नहीं जा सकती है। ड्राइवर पे भी डिपेंड करता है और गाड़ी को चलाने के ऊपर भी डिपेंड करता है बेटा। आ जा, अब तुझे नहीं छोड़ने वाली मैं, अब तो तू गई, अब पक्का। अब देखते हैं कौन जीतने वाला है। ओ, ओके के फैंटम वेज आ गया है, जल्दी से रिस्पॉन मारते हैं, फटाफट से निकलते हैं। और दोनों के पास फैंटम वेज है और इतना सा फर्क है कि वो मेरे पीछे वाले टायर के साथ साथ अब गिर जाओ। नहीं ऐसा मत करो, नहीं दोनों गिर गए। ओ गॉड, वो फिर से आगे निकल गई है। उसका रिस्पॉन जो पॉइंट है ना वो आगे सेट है और वो फिर से आगे निकल गई है। मुझे जल्दी उसके पास जाना होगा और मैं क्रॉस कर लूँगी, मुझे उम्मीद है, क्योंकि अभी हम बहुत करीब हैं, ज़्यादा दूर नहीं है। मैं उसके बिल्कुल करीब हूँ और वो अटकी है इस फेंस की डंडी के साथ। अब बस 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 बस, एक सेकंड, नो एक गलती, अब बस पहुंच गई, मैं पहुंच गई। अब गिर जाए यहाँ से।
बस अब मुझे टेंशन नहीं है, गाड़ी मैंने पहले डिलीवर की और मैं बहुत आगे आ चुकी हूँ। और ये गाड़ी फिर से आ गई है मेरे पास, वेपनाइज और नोब गिर चुकी है। अब नोब लेकर आएगी फैंटम वेज। अब मुझे टेंशन नहीं है, मैं एक गाड़ी उससे आगे हूँ। अब यहाँ पर जो गेम चेंज हुई है ना, ओ माय गॉड, बस रेस के अंदर यही होता है, लक काम करती है आई थिंक सो। यहाँ पर बस आपकी लक काम कर गई ना तो बाजी पलट सकती है। ऐसा ही सीन चल रहा था। मैं स्टार्ट में फर्स्ट थी, पर छः मिनट तक उस लड़की ने मुझे फर्स्ट पोजीशन पे बरकरार रहने ही नहीं दिया। छः मिनट से सेकंड पोजीशन पे मुझे बिठा के रखा हुआ था। बट मैंने भी बोला नुब अब मैं अपना शातिर दिमाग चलाऊंगी ना तो तू इस ट्रैक पर नज़र भी नहीं आएगी बेटा। देख ले गाड़ी चेंज हो गई है और मैं ऑलवेज अपनी पोजीशन पे हूँ और अच्छी वाली फील आ रही है। और फिर से आ गई है हमारे पास स्पोर्ट्स कार जो कि स्टार्ट में आई थी और विनिंग फ्लैग पीछे की तरफ है, तो ये वाली विनिंग गाड़ी नहीं है। विनिंग गाड़ी के लिए हमें दूसरी गाड़ी लानी होगी। अब कोई टेंशन नहीं है। नूब मुझसे पंगा लेने की कोशिश करेगी और मुझे गिराने की भी कोशिश करेगी, लेकिन वो जानती नहीं है कि मैं भी कौन हूँ। तो कौन हूँ <laughs> मुझे खुद को भी नहीं मालूम। वेल फाइनली गाड़ी डिलीवर होने वाली है और अब मस्त सी फीलिंग है। और गाड़ी ना बग्गी है, नहीं मस्त गाड़ी थी और नीचे गिर गई। बग्गी के साथ जीतना अलग ही फीलिंग होती है। क्वीन है हमारी, क्वीन है ये तो, रैंप की क्वीन है, इसकी तो क्या ही बात है। और इसके साथ आपको विनिंग मिले ना, ओह माय गॉड, एक अलग ही, एक अलग, ओ क्यों मैंने उसकी स्पोर्ट्स कार उछाली है। शक्ल होगी उसकी देखने वाली, शक्ल रो पड़ी होगी बैठे बैठे। और फाइनली मैं जीतने वाली हूँ। इंतजार करते हैं कितनी देर में। ओ गाइस वो नो लेकर जा रही थी, मैंने सोचा एक बार और मारते हैं, लेकिन ठीक है उसने ओवरटेक किया और निकल गई है, जाने देते हैं उसे अब। और फाइनली ये रेस में विन कर चुकी हूँ और नूब अभी आ रही है, उसकी है सेकंड पोजीशन। और ये खतरनाक सा विनिंग टॉस नूब के लिए। आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलना। आप मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.